अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं homemade perfect puff pastry बना रही हूँ, जिसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। 200 ग्राम यहाँ मेरे पास मैदा है, यानी तकरीबन डेढ़ cup. 200 ग्राम यहाँ पर butter है, ये सॉल्टेड butter है और butter का फ्रिज का ठंडा butter होना ज़रूरी है। एक teaspoon lemon juice है और वन थर्ड cup हमारे पास पानी है। मैं यहाँ पर सॉल्टेड butter यूज़ कर रही हूँ। अगर आप अनसॉल्टेड butter यूज़ कर रहे हैं तो तकरीबन हाफ़ टी स्पून इसमें नमक जाएगा। और जो 200 ग्राम butter मैंने लिया है उसमें से वन थर्ड butter जो है उसको इस तरह छोटे छोटे क्यूब्स में काट लेना है। Butter आप देख सकते हैं कितना ठंडा है और इस क्यूब्स में कटे हुए butter को हमने जो मैदा है उसमें डालकर अपनी फिंगर टिप्स से butter को हम प्रेस करेंगे तो हमारी फिंगर टिप्स की जो नेचुरल गर्मी है उससे butter थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और इस butter को सारे मैदे के साथ हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये बड़ी आसानी से मिक्स हो जाएगा। मेक श्योर ये स्टेप आपने ध्यान से करना है। जो butter हमने इसमें डाला है उसको अच्छे से सारे मैदे के साथ अच्छे से इवनली मिक्स करना है। कोई भी चंक्स जो है butter के बाकी नहीं रहने चाहिए। अभी जो पानी हमने लिया है उसको इस मैदे में डालकर आ, आप देख सकते हैं मैं एक butter नाइफ से मिक्स कर रही हूँ। हाथ से मिक्स नहीं करना कि हमारी बॉडी का जो नेचुरल टेम्परेचर है उससे इस butter ने मेल्ट होना शुरू हो जाना है या सॉफ्ट होना शुरू हो जाएगा। और इस पानी को हमने इसमें डालकर इसको किसी भी स्पून से आपने मिक्स कर लेना है। ये वन थर्ड cup पानी है जिसमें से थोड़ा सा बच भी गया। एक teaspoon इसमें lemon juice डाल के अभी हाथ से सारे आटे को हमने इकट्ठा कर लेना है। और किचन काउंटर पर थोड़ा सा मैदा छिड़क के इस आटे को थोड़ा गूंद लेना है। इसकी एक डो तैयार कर लेनी है। यहाँ पर ये आटा तैयार है। अब इसको क्लीन रैप में कवर करके हमने फ्रिज में एक घंटे के लिए रख देना है। अभी जो बकिया butter है उसको आप देख सकते हैं, मैंने butter पेपर बिछाया है, उसके ऊपर butter रखा है और एक और butter पेपर इसके ऊपर बिछा के अब रोलिंग पिन से इसको हमने स्मैश कर कर के फैला लेना है। क्योंकि ये butter ठंडा है तो ये रोला नहीं जाएगा, मतलब बेला नहीं जाएगा, ये रोल नहीं होगा। तो इसको हमने स्मैश कर कर के फैला लेना है। इसको रेक्टेंगल शेप में हमने फैलाना है। मेक श्योर इसकी चौड़ाई भी थोड़ी सी हो, ये नहीं है कि इसको लंबी स्टिक की तरह ही हमने फैला लेना है।
इसको स्मैश करते जाएंगे तो इसने फैल जाना है। चूँकि butter ठंडा है तो इसको बेलते हुए आपको अंदाज़ा हो सकता है कि butter जो है ठंडा है। अगर सॉफ्ट होता तो इसने फ़ौरन से ही जो है मेल्ट होके फैल जाना था। और इसको हमने थोड़ा सा रेक्टेंगल शेप में अच्छे से इसको बेल कर तैयार कर लेना है। और ये है butter की कंसिस्टेंसी। अब इस butter को भी हमने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। मेक श्योर कि आप इसको फ्रिज में एज़ it is ही रखें, किसी चीज़ में प्लेट में मत रखें कि उस प्लेट को भी ठंडे होने में टाइम लगेगा। I hope आपको समझ आ गई हो। अभी एक घंटे के बाद डो जो है वो अच्छी खासी सेट हो गई है। किचन काउंटर पे थोड़ा सा मैदा डस्ट करके हमने जो ये मैदे की डो तैयार की थी इसको हमने रेक्टेंगल शेप में बेलते जाना है। मेक श्योर कि इसकी चौड़ाई भी हमने मेंटेन करनी है। हाफ सेंटीमीटर से एक सेंटीमीटर तक आप इसकी चौड़ाई रख सकते हैं, लेकिन इसकी शेप जो है वो रेक्टेंगल ही होगी। अभी आपको इसके किनारे अनइवन दिखाई दे रहे होंगे क्योंकि अभी हमने इसको बेलना शुरू किया है। जैसे जैसे हम इसको बेलते जाएंगे इसके किनारे जो हैं वो अपनी शेप में आते जाएंगे। इसको बेलने में अबाउट एक से दो मिनट लगेंगे। मेक श्योर कि ये नीचे से स्टिक ना हो रहा हो, इसको नीचे से भी आपने चेक करते रहना है। अगर ज़रूरत हो तो जो मैदा है वो इसके ऊपर डस्ट करते रहें। और butter भी एक घंटा फ्रिज में रखने से आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह ये सॉलिड हो गया है। अब इस butter को हमने जो मैदे की डो हमने बेली है उसके ऊपर इस तरह रख कर इसको फोल्ड कर लेना है, बिल्कुल एक पार्सल सा तैयार कर लेना है। किनारों से थोड़ा प्रेस करके इसको हमने थोड़ा सा सील सा कर लेना है, वरना जब बेलेंगे तो इसके किनारे खुल जाएंगे। अब इस डो को हमने दोबारा से क्लिन रैप कर देना है और 15 मिनट के लिए इसको दोबारा से फ्रिज में रखना है फॉर 15 मिनट। अभी 15 मिनट के बाद हमने इस डो को फ्रिज से निकाला है और आप देख सकते हैं मैंने इसको किस तरह फोल्ड किया है और इसके ऑपोजिट साइड पर हमने इसको बेलना है, जिस साइड पर इसकी रेक्टेंगल शेप है। थोड़ा सा मैदा जो है इसके ऊपर डस्ट करते जाएं और इसको रेक्टेंगल शेप में हमने बेलना है और इसको हमने रेक्टेंगल शेप में बेलना है, लेकिन इसकी जो चौड़ाई है उसको भी मेंटेन करना है। अगेन इसकी जो थिकनेस है वो हाफ सेंटीमीटर से एक सेंटीमीटर के दरमियान रहेगी। इसको बेलने में एक से दो मिनट ही लगेंगे। इसको रेक्टेंगल शेप में हमने बेलना है और दोबारा से इसको फोल्ड करके हमने फ्रिज में रख देना है।
अभी दोबारा से इसको फोल्ड करना है और 15 मिनट के लिए इसको हमने फ्रिज में रख देना है। इसको बेलने में एक से दो मिनट लगेंगे, लेकिन इसको फ्रिज में रखने का जो टाइम है वो 15 मिनट ही होगा। दोबारा 15 मिनट बाद हमने इसको निकाला है और जिस साइड को मैंने फोल्ड किया है उसकी उल्टी साइड रेक्टेंगल शेप में हमने इसको बेलना है। इसकी थिकनेस बिल्कुल वैसे ही रखनी है जैसे मैंने आपको पहले समझाया है। घर में Puff Pastry बनाना बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है, बस इसको फ्रिज में रखकर ठंडा करना पड़ता है और इसको बेलने में एक से दो मिनट लगते हैं। बस इसकी जो ठंडा करने का जो इसका प्रोसीजर है उसको मेंटेन रखना ज़रूरी है। आप 15 से 20 मिनट तक इसको फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन ये नहीं है कि इसको आधा घंटा फ्रिज में रहने दें फिर निकाल के इसको बेलना शुरू कर दें, तो इसकी लेयर जो है वो अच्छे से डेवलप नहीं होंगी। चार दफ़ा इसको हमने 15-15 मिनट करके फ्रिज में रख कर इसको चार दफ़ा बेलना है, तो इसकी Puff Pastry जो है वो तैयार हो जाएगी। डो को जब हमने तैयार किया तो एक घंटे के लिए फ्रिज में रखा, एक घंटे के बाद उसको बेला पंद्रह मिनट के लिए रखा, फिर दूसरी दफ़ा बेला पंद्रह मिनट के लिए रखा, फिर तीसरी दफ़ा बेला पंद्रह मिनट के लिए रखा और चौथी दफ़ा जब हमने इसको बेलना है तो हमारी Puff Pastry जो है तैयार हो जाएगी। मतलब इसको चार दफ़ा हमने बेलना और चार दफ़ा ही पंद्रह पंद्रह मिनट फ्रिज में रखना है। पंद्रह मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा बीस मिनट का वक्फ़ा दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मत देर इसको फ्रिज में पड़ा रहने दें। अभी ये चौथी दफ़ा है जब मैं इसको बेल रही हूँ और चौथी दफ़ा बेलने के बाद Puff Pastry जो है वो इस्तेमाल के लिए तैयार है। लेकिन मैंने इसको ओवरनाइट फ्रिज में रख दिया क्योंकि उसी वक्त मैंने इसको बनाना कुछ नहीं था। ये तकरीबन आठ से दस दिन फ्रिज में ख़राब नहीं होगी अगर आपने अच्छे से इसको रैप करके रखा है। आठ से दस दिन ये फ्रिज में सही रहेगी। Puff Pastry बनाने के लिए सिर्फ इसको ठंडा करने का जो है टाइम वो ही मेंटेन करना ज़रूरी है, वरना इसको बेलने में एक से दो मिनट लगते हैं। अभी यहाँ फाइनल हमारी Puff Pastry इस्तेमाल के लिए तैयार है। I hope ये क्विक रेसिपी आपको अच्छी लगी हो Puff Pastry की। अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।